नमस्कार, मेरा नाम है Dhruv Jain. मैं आर्टिस्ट हूँ जो कि भोपाल कोलार रोड पे रहने वाला हूँ। मैं जो है राम मंदिर 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा में राम जी की और अयोध्या जी की पेंटिंग पीपल के पत्तों पे बना करके सीएम साहब के थ्रू मोदी जी की भी एक बड़ी पेंटिंग बना रहा हूँ, जो कि उनको मैं जहाँ तक है राम मंदिर में दूँगा।
ये कितना समय लगता होगा पीपल के पत्ते बनाने पेंटिंग में?
देखिए जी, मेरे को कम से कम तीन दिन लगते ही लगते हैं। फिर पीपल का पत्ता कितना बड़ा है, कितना उसमें बारीक काम है, तीन, चार, पाँच, छः कितने भी दिन लग सकते हैं।
क्या प्रोसीजर रहता है बनाने का थोड़ा सा?
देखिए, इसको क्या है, पहले मैं पीपल का असली पत्ता जो कि इतने बड़े साइज़ का मिलना ही एक बहुत बड़ी बात होती है अपने आप में। उसके बाद जब मैं इनको पानी में गलाता हूँ तो पानी में गलाने के टाइम पे ये क्या है, काफ़ी सारे दस में से पाँच पत्ते तो ख़राब ही हो जाते हैं और फिर बचे हुए पत्ते भी कहीं कहीं से टूट जाते हैं, जिनको मैं फेविकॉल से जोड़ करके ठीक करता हूँ। और उसके बाद जब इस पे पेंटिंग बनाता हूँ तो इसको मैं क्या है, टेबल पे रख के नहीं कर सकता, क्योंकि ये जाली है और पेंट पूरा टेबल पे चिपक जाता है। तो मैं इसको हाथ में पकड़ के ही पेंटिंग बनाता हूँ और इसको पूरा बनाने में मेरे को काफ़ी समय लगता है, क्योंकि इस पे जो कलर यूज़ होते हैं वो जब तक पूरी तरीके से सूख नहीं जाते तब तक मैं उसके ऊपर दूसरी लेयर को कर ही नहीं सकता, क्योंकि अगर मैं ऐसा करने की कोशिश करूँगा तो पूरे पत्ते में पेंट के बीच में से आपको छेद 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 दिखाई देंगे। जी सर, ये इंक नहीं, एक्रेलिक कलर्स का ये मैं यूज़ करता हूँ, जो कि ट्यूब के फॉर्म में रहते हैं गाढ़े वाले, और ये कलर्स भी काफ़ी महँगे आते हैं। इनके लिए जो मैं मिनिएचर ब्रश यूज़ करता हूँ वो भी काफ़ी महँगे आते हैं।
कौन सा कलर है?
Acrylic colours.
ये आइडिया कैसे आया बनाने का जो है?
देखिए, मैं क्या है, पहले ड्राइंग्स बनाता था, रियलिस्टिक ड्राइंग्स में मेरे को क्या है इतना प्रशंसा नहीं मिली, क्योंकि क्या है काफ़ी लोग ड्राइंग कर रहे हैं। फिर मैंने पेंटिंग्स बनाना चालू करी तो पेंटिंग मैं बड़े साइज़ पे अच्छे से बना नहीं पाया, इसलिए फिर एक दिन मायूस होकर जब मैं बैठा था तो मैंने ये आर्टिफिशियल आर्ट वर्क एक देखा। आर्ट वर्क नहीं बोलेंगे इसको, ये मशीन से बना है क्योंकि, तो इससे मेरे को आइडिया आया क्यों ना मैं असली के पत्तों पे बनाना चालू करूँ। जब मैंने गूगल पे सर्च करा तो ऐसा करने वाला मेरे को कोई भी नहीं मिला, क्योंकि गूगल पे जो है कुछ लोग टू डी पेंटिंग्स तो बना रहे हैं पत्ते पर, या जो वो बनाते हैं वाटर कलर से बनाते हैं जिसमें से आर पार दिखाई देता है, पर मैं जिस तरीके की इस तरीके से पेंटिंग बनाता हूँ ये मेरे अलावा एमपी में तो कोई और नहीं बना रहा है, बाकी भारत में भी मेरे हिसाब से चार से ज़्यादा ऐसे आर्टिस्ट नहीं हैं। और ये भगवत गीता जो है मैं वहाँ पर आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत जी को दूँगा, जो कि मैंने खरीदी है वैदिक कॉस्मोस वालों की, पर इसके ऊपर जो कवर है इसके ऊपर मैं अपनी कलाकृति बनाऊँगा और वहाँ पर उनको दूँगा। ये आप देखिए, इसके अंदर पूरा ये है और इसके अंदर पूरी की पूरी भागवत गीता इसके अंदर है। पीपल के पत्ते की बनाने की देखिए सबसे पहले तो क्या है, रफ स्केच बना करके उसके बाद मार्कर से आउटलाइंस बनाई जाती हैं और आउटलाइंस भी इतनी परफेक्ट नहीं बन पाती हैं इसके ऊपर क्योंकि पत्ता है वो। तो फिर मैं धीरे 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 काफ़ी ज़्यादा समय लगा करके मिनिएचर ब्रशेस का यूज़ करके मैं इसको बनाता हूँ।
कब से बनाते आ रहे हैं आप?
जी, पेंटिंग चालू करे हुए तो मेरे को एक साल हुआ है, बट पत्तों पे पेंटिंग मैंने तकरीबन आठ महीने पहले ही शुरू किया है।
अच्छा, आप बता रहे थे पंद्रह सोलह से आप जो है तो आर्टिस्ट।
जी, मैं क्या है 2015-16 से मैंने एज अ हॉबी ड्राइंग करना स्टार्ट किया और वो हॉबी धीरे धीरे मेरा पैशन में बदलता चला गया और अब मैं उसको प्रोफेशन में बनाने वाला हूँ।
अच्छा, इसके अलावा आप क्या करते हैं दुकान में क्या क्या बेचते हैं?
जी, मैं क्या है कपड़ों की दुकान है मेरी जेंट्स हौजरी की, जो कि मैं क्या यहीं बैठे बैठे अपना टेबल पे बनाता भी रहता हूँ, कोई ग्राहक आता है तो वो ग्राहक को भी संभालता हूँ।
अच्छा, क्या आपकी एजुकेशन क्या है?
जी, मैंने क्या है ट्वेल्थ किया था, उसके बाद मैंने एक साल का ड्रॉप लिया था, मैं फ़ाइन आर्ट्स करने वाला था, लेकिन लॉकडाउन लग गया था और लॉकडाउन में रहने पर मेरे को क्या है पढ़ाई में से इंटरेस्ट कम होता चला गया, बिज़नेस और आर्ट में ही इंटरेस्ट बढ़ गया, तो मैंने फिर फ़ाइन आर्ट्स नहीं किया क्योंकि मेरा सिर्फ जो है चेहरों पर ही ज़्यादा फोकस रहता है और फ़ाइन आर्ट्स में हमें हिस्ट्री से लेके सब कुछ पढ़ना पड़ता है।
अच्छा, ये आप सेल भी करते हैं, कितने क्या रुपए अगर कोई बनवाता है तो?
देखिए, मैं ऑर्डर्स लेता था लेकिन अभी मैंने ऑर्डर लेना बंद कर रखा है क्योंकि मैं अभी सिर्फ ख़ास लोगों की ही पेंटिंग बना रहा हूँ और इनको मैं सेल हरगिज़ तो नहीं कर रहा हूँ, बट हाँ, आने वाले समय में इसको मैं मुंबई आर्ट एग्जीबिशन में सेल करूँगा। अभी मेरी आर्ट एग्जीबिशन प्रगति मैदान दिल्ली में लग रही है, द हार्ट ऑफ आर्ट के नाम से, जो कि 19 जनवरी को लगेगी, जहाँ पर वीनू दारा सिंह जो कि रामायण में जिनने एक्टिंग करी थी वो भी आर्ट वर्क्स को देखेंगे और सुनील शेट्टी जी भी वहाँ रहेंगे।
अच्छा, मान लीजिए अगर जैसे ये पेंटिंग है तो इसमें क्या प्राइस होगा इसका अगर बात करें तो?
देखिए, प्राइस काफ़ी चीज़ों पे डिपेंड करता है। एक तो मेरे को समय कितना लगा उसको बनाने में, और जैसे ये आप देख रहे हैं ये वाली पेंटिंग, इसके मुकाबले ये देखें तो दुगने साइज़ की पेंटिंग है ये, तो निर्भर करता है, कम से कम ढाई हज़ार रुपये मैं लूँगा, बाकी फिर साइज़ बड़ा है तो फिर वो कीमत भी बढ़ेगी।
अच्छा, इस पेंटिंग की ढाई हज़ार कीमत होगी और इसकी?
जी। जी, इसकी फिर साइज़ के हिसाब से आप समझ लीजिए चार हज़ार,
अच्छा।
ये साढ़े तीन, तीन इस तरीके से।
अच्छा, तो इसके लिए आप पत्ते कहाँ से लाते हैं, थोड़ा पत्तों के बारे में बता दीजिए।
देखिए, पत्ते मैं खुद तोड़ के लाता हूँ, नदी के किनारे जो बड़े बड़े पीपल के पेड़ लगे रहते हैं वहाँ पर आप देखेंगे तो इतने बड़े साइज़ के पत्ते आपको नीचे मिलेंगे ही नहीं, ये काफ़ी ऊंचाई पे रहते हैं और ऐसे बहुत ही चुनिंदा पत्ते मिल पाते हैं इतने बड़े साइज़ के।
इसके लिए आपने कहीं से रिसर्च ट्रेनिंग वगैरह भी कहीं से सीखा?
कभी कुछ नहीं सीखा मैंने, मैं खुद से ही एज अ हॉबी ही करता आ रहा हूँ।
अच्छा। अच्छा, ये कब तक भाई ऐसे राम मंदिर के बारे में बताइए।
देखिए, मैं क्या सीखा तो कभी नहीं, बट ऑनलाइन थोड़ा इंस्टाग्राम यूट्यूब पे थोड़ा देखता रहता हूँ। और क्या इसके बारे में आप पूछ रहे थे?
श्री राम मंदिर के बारे में आप कब से इस पर काम कर रहे हैं आप इसके ऊपर आप?
देखिए, काम तो मैंने इसका आज ही शुभ अवसर पे किया है, जब पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान जी ने आज मेरे साथ पौधारोपण किया और आज ही मैंने ये बनाना चालू किया है आउटलाइंस को।
कब तक बन के तैयार हो जाएगा?
जी, ये अगर आप तीन दिन पकड़ के चलें हर पेंटिंग के लेके तो बीस तारीख तक या उससे पहले ही मैं दिन रात लग करके इसको पूरा करूँगा। अठारह तारीख तक मैं करने की पूरी कोशिश करूँगा।